Hello friends and welcome back. BTC के update में, Live update में, प्राइस प्रेडिक्शन, price analysis में आपका स्वागत है। तो आज बीटीसी का एनालिसिस करेंगे। ओके, बहुत सारे लेवल्स कंफ्यूज, बहुत सारे लोग कंफ्यूज है अभी कि एग्जैक्टली सर कौन से लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, क्या कर रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो लास्ट वीक जैसे मैंने आपको बताया था कि nine thirty one thousand five hundred का लेवल है, वहाँ से रिजेक्ट होकर हम twenty eight thousand nine hundred पे आना ही चाहिए, ऐसे हमने निकाला था। लेकिन बीच में ही मार्केट ने सपोर्ट कहाँ पे बना लिया उसका उसका तो वहाँ से थोड़ा बाउंस कर लिया उसने। लेकिन अभी एक चीज़ याद रखना कि थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड जो लेवल है ना, वहाँ तक ही मुझे ये मूव जो किया है बीटीसी ने वो दिख रहा है। बहुत से लोग आपको अभी मार्केट में बोल रहे होंगे कि डायरेक्ट थर्टी फाइव थाउजेंड जाएगा, है ना, यहाँ से सीधा उड़ के थर्टी फाइव थाउजेंड टच करने वाला है बीटीसी। डायरेक्टली यहाँ से नहीं कर सकता because BTC देखो कभी भी हम बड़ी उछाल करते हैं ना, बड़ी जंप लेते हैं तो नीचे सपोर्ट अच्छे चाहिए ना, तो बेस जितना स्ट्रांग है वहां से बड़ा उछाल, बड़ी उछाल हम कर सकते हैं। वैसे ही बीटीसी को सपोर्ट, अगर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे बीटीसी आता है तो वहां से बड़ी मूव कर सकता है। अभी तक उसने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाया नहीं है, है ना, तो twenty eight thousand nine hundred पे बीटीसी आना ही चाहिए ऐसे मुझे दिख रहा है। मोस्ट प्रोबेबली ये जो मूव है अभी का जो हो रहा है ऊपर की तरफ, thirty thousand seven hundred mostly resistance बन के वहां से रिजेक्ट होके आ सकता है नीचे की तरफ बीटीसी। ओके, वहां से रिजेक्ट होने के बाद अपना twenty eight thousand nine hundred का सपोर्ट लेने के लिए आएगा और फिर वहां से चाहिए तो आगे का मूव कर सकता है। ठीक है, ऐसे मुझे ओवरऑल सिनारियो दिख रहा है। तो यहाँ से डायरेक्टली तो thirty thousand, thirty three thousand, thirty five thousand जाने वाला नहीं है बीटीसी। यहाँ से थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड मैक्स दिख रहा है, वो रिटेस्ट करके नीचे की तरफ आ सकता है। ओके, एक ट्रेंड लाइन भी आप देखोगे ना, ये एक ट्रेंड लाइन देखो यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे, ये अच्छी सी ट्रेंड लाइन यहाँ पे बनी ना, इसके ऊपर अच्छी क्लोजिंग करने दो बीटीसी को। ठीक है, दो कैंडल्स इसके ऊपर क्लोज कर दे तो ठीक है, हम सोच सकते हैं कि यहाँ से चलो अच्छा बुलिश हो चुका है, वहां से हम बुलिश हो सकते हैं। लेकिन अभी तक अच्छा क्लोजिंग दिया नहीं इसने ट्रेंड लाइन के ऊपर, तो ये सपोर्ट ट्रेंड लाइन जो आ, बन रही थी यहाँ पे वो अभी रिटेस्ट ही कर रहा है, इसे हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो इसके ऊपर सस्टेन होने दो तो मोस्ट प्रोबेबली थर्टी थाउजेंड सेवन hundred के ऊपर भी अगर एक दो कैंडल्स अच्छी बन जाती है तो मैं आपको बोलूंगा कि thirty thousand, thirty three thousand, thirty five thousand ये जोन में हम जा सकते हैं। ओके, तो एक चीज़ याद रखना, आ, अभी का जोन बहुत क्रिटिकल है, लेकिन सपोर्ट अच्छा चाहिए बीटीसी को, तभी वो कर पाएगा। ईएमएस की अगर बात करेंगे ना, देखो मैंने बिगिनर्स कोर्स में ऑलरेडी सिखाया, अगर आप crypto ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, बिगिनर्स कोर्स सीखना चाहते हो तो चैनल कोर्स ऑलरेडी अवेलेबल है। ओके, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देख लो, फ्री में कोर्स अवेलेबल है पूरा ट्रेडिंग का। ओके, अब यहाँ से अगर रिजेक्ट ऊपर की तरफ क्लोजिंग दे देता है दो कैंडल्स तो ठीक है, नहीं तो नीचे की तरफ आने के चांसेस है। अब यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व करो, ट्वेंटी एम ए का सपोर्ट पहले बन रहा था, अभी वो रेजिस्टेंस का भी काम कर सकती है। आज का क्लोजिंग अभी तक हुआ नहीं है, कल रिजेक्ट हुआ था कैंडल ट्वेंटी एम ए पे, तो वो रेजिस्टेंस का काम कर ही सकता है। ओके, तो ऐसी पॉसिबिलिटी हमेशा कंसिडर करो। <clears throat> यहाँ से डायरेक्टली बाउंस करके जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड जाएगा, ये सब बोलने की बात है, ऐसे डायरेक्टली कुछ होता नहीं मार्केट में, ठीक है। मार्केट में बीटीसी हमेशा लॉजिकल मूव करता है। सात सालों से बीटीसी को रोज देख रहा हूँ, मुझे पता है ये एग्जैक्टली कैसे क्या कर सकता है। तो हमेशा याद रखो सपोर्ट स्ट्रॉन्ग चाहिए तभी बड़ा मूव मार्केट करता है। ओके, ईएमएस के ऊपर ये सब चीज़ें ऐसे दिख रही है। और आरएसआई एक बार दिखा देता हूँ आपको। आरएसआई भी एक चीज़ अच्छी है कि 50 के ऊपर सस्टेन हो रहा है। हमने बिगिनर्स कोर्स में ऑलरेडी देखा ना कि 50 के ऊपर सस्टेन हो जाए आरएसआई तो अच्छी चीज़ होती है, वो कंटिन्यूसली ट्रेंड पे भी हो सकता है, अप ट्रेंड में भी रह सकता है मार्केट, है ना। 50 के नीचे आ जाए तो फिर चीज़ें बेरिश होना ऐसे कुछ स्टार्ट हो सकता है। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है बीटीसी का। और लेवल्स अभी याद रखना, मार्क कर लो अभी ये लेवल्स थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड, और यहाँ से रिजेक्ट, अगर यहाँ से भी रिजेक्ट हो सकते हैं मोस्ट प्रोबेबली, अभी के जोन से भी रिजेक्ट होके ट्वेंटी एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड ही जाना है, वहीं पे सपोर्ट मिलेगा। अगर वहाँ पे सपोर्ट नहीं बना तो ट्वेंटी एट थाउजेंड तक भी हम सपोर्ट ढूंढ सकता है बीटीसी, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ देखोगे तो ये हॉरिजॉन्टल सपोर्ट भी है इस जोन में, तो मोस्ट प्रोबेबली ट्वेंटी एट थाउजेंड पे भी हम आने के चांसेस है। लेकिन सपोर्ट दोनों जोन्स याद रखना, दोनों जोन्स बहुत क्रिटिकल है, ठीक है। अब इथेरियम की अगर बात करेंगे तो इथेरियम देखते हैं क्या कर रहा है। <clears throat> बात करेंगे तो देखो सेम बीटीसी की तरह मूव किया इथेरियम ने। हमने उन्नीस सौ का सपोर्ट यहाँ पे निकाला था, तो अभी ये ट्राई कर रहा है थोड़ा ऊपर जाने का, लेकिन एक चीज़ ऑब्जर्व करो, ये सपोर्ट भी यहाँ पे अच्छे से बन नहीं पा रहा है। ओके, तो एक नाइनटीन थाउजेंड जैसे बीटीसी थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक मैंने बताया था आपको, वैसे ही ये मैक्स यहाँ से मुझे नाइनटीन थाउजेंड थर्टी या थर्टी फाइव के आसपास पकड़ लो। सो वन नाइन थ्री जीरो का ये लेवल है, इसके आसपास इसके ऊपर गया तो ही हम थोड़ा बहुत सोच सकते हैं कि मार्केट यहाँ से एक्चुअली फोर्टी चाहिए, सॉरी वन नाइन फोर जीरो है। ओके, तो वन नाइन फोर जीरो रेजिस्टेंस बनेगा, जैसे बीटीसी के केस में थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड बना है, तो वन नाइन फोर जीरो आपके लिए रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो वो रेजिस्टेंस अगर क्रॉस करता है, उसके ऊपर सस्टेन होता है तो वो जा सकता है ऊपर। लेकिन ये ट्रेंड लाइन जो है ना, मुझे लगता है अभी ये ब्रेक हो जाएगी, ज़्यादा इसमें कुछ बचा नहीं है। ओके, स्ट्रेंथ यहाँ पे दिख रहा है ना, लूज हो रहा है मोमेंटम, और कंटिन्यूसली हमने छः सात रेड कैंडल्स बना दिए यहाँ पे, और बीटीसी भी बेरिश है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये फेल होके सपोर्ट्स पे ही आना है ईथर को। तो आप ईथर के ईथर के भी अभी सपोर्ट्स के ऊपर ही ट्रैक रखो, सत्रह सौ पचास के आसपास वो सपोर्ट बनता है। डायरेक्टली फॉल नहीं होता है मार्केट, थोड़ा थोड़ा स्टेप बाय स्टेप फॉलो हो सकता है। पहले बीटीसी को देखो क्या करता है, फिर आप इथेरियम में ये लेवल्स फॉलो कर सकते हो। तो लेवल्स तो वही है, लेकिन नाइनटीन थाउजेंड फोर्टी का एक रेजिस्टेंस अभी हमने लगा दिया यहाँ पे, जो रिटेस्ट हो सकता है, ठीक है। तो ये ट्रेंड लाइन पे ही है, बीटीसी के केस में ट्रेंड लाइन के नीचे था, इथेरियम के केस में ट्रेंड लाइन के हम ऊपर है, ठीक है, उतना ही फर्क है इसमें। बाकी एनालिसिस बीटीसी को फॉलो करो, जैसे बीटीसी जाएगा वैसे ही इथेरियम और सारा मार्केट जाएगा। तो याद रखो बीटीसी को अभी सपोर्ट्स की सख्त ज़रूरत है, तो मोस्ट प्रोबेबली नीचे आएगा बीटीसी सपोर्ट लेने के लिए। तो बहुत ज़्यादा बुलिश होकर फायदा नहीं है, जैसे दो दिन पहले वन इंच क्रैश हो गया, आपने देखा ना, जितना गया ऊपर उतना ही नीचे आ गया, तो ऐसे कुछ हो सकता है। संभल के रहो, जब भी लॉन्ग करोगे ना स्टॉप लॉस लगा के करो, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you.